नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel dreamctt tutor। तो dreamct tutor में आपका स्वागत है। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा banner डिज़ाइनिंग की banner design आप कैसे कर सकते हो Illustrator में, क्योंकि बहुत से लोगों को डिमांड होती है कि Illustrator में हम लोग कैसे बना सकते हैं banner डिज़ाइनिंग। तो चलो देखते हैं हम लोग banner design कैसे करते हैं Illustrator में। ओके, तो आज हम लोग देखने वाले हैं banner design की किस तरह से banner design बनाते हैं हम लोग Illustrator में। तो banner design लेने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे आप ले लो पिक्सल में। तो मैंने पिक्सल में साइज़ ले लिया है because banner जो होते हैं वो प्रिंट होंगे नहीं। banner जो भी होता है आप उसको डिस्प्ले करके, मतलब आप उसे स्क्रीन में देखते हो, चाहे वो मोबाइल हो चाहे लैपटॉप हो, तो कहीं पे भी आपको जब भी आप देखते हो तो स्क्रीन के ऊपर ही देखते हो banners को। ओके, तो banners design के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं एक साइज़ ले लेता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पे ले लिया लाइक सेवन सेवन ट्वेंटी के आसपास मैंने ले लिया। यहाँ पे मैंने विड्थ एंड then height में ले लेता हूँ लाइक, तो मैंने यहाँ पे थ्री हंड्रेड ले लिया यहाँ पे विड्थ एंड हाइट। कुछ इस तरह से आप ले लेना। यहाँ पे सी एम वाई के की जगह में आपको आर जी बी ले लेने हैं कुछ इस तरह से। एंड then यहाँ पे आप ले लो सेवेंटी टू पी पी आई में, because seventy two P P I बहुत होते हैं अगर आप banner design कर रहे हो तो। तो मैंने यहाँ पे seventy two P P I R G B colour मैंने ले रखा है डिस्प्ले के लिए। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जस्ट क्लिक कर दो, मीन्स क्रिएट कर लो आप डॉक्यूमेंट को। तो ये आ गया आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट कुछ इस तरह से। तो मुझे जब जो चाहिए होगा मैं ले लूँगा, बट अभी के लिए मैं इसे क्लोज़ कर देता हूँ। मैं यहाँ पे साइड में रख देता हूँ। तो ये कुछ इस तरह से मैंने डॉक्यूमेंट के साइज़ ले रखे हैं कुछ इस आ, कुछ इस तरह से। तो सबसे फर्स्ट मैं जो बनाने वाला हूँ वो है फर्नीचर के ऊपर, कि फर्नीचर के ऊपर आप कैसे बना सकते हो अपने banner design को। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे फर्स्ट आपको करना क्या है, यहाँ पे फर्नीचर का कोई भी इमेज ले लो, तो फाइल प्लेस के थ्रू आप लेकर आ जाओ। तो मैंने यहाँ पे कुछ फर्नीचर वाले कुछ इमेज ले रखे हैं कुछ इस तरह से। तो ऐसे मैंने कुछ इमेज लेकर आ गया मैं फर्नीचर के। तो आप प्रोपोर्शनली ही रखना, ज़्यादा आप कोई चेंजेस मत करना है इस चीज़ को कि कुछ इस तरह से। तो शिफ्ट प्रेस करके भी आप वर्क में ले सकते हो कुछ ऐसे। तो मैंने यहाँ पे कुछ इस तरह से ले लिया है अपने design को। इस तरह से आप ले लेना अपने design को, कुछ इस तरह से आप अलाइन कर लो, ऑलमोस्ट सेंटर अलाइन है यहाँ पे, तो मैंने ले रखे हैं। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, कोई भी शेप आप चाहो तो यहाँ पे आप ले सकते हो। लाइक मैंने क्या किया, यहाँ पे एक शेप क्रिएट कर लिया। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे राउंडेड रेक्टेंगल या एलिप्टिकल शेप ले लेता हूँ कुछ इस तरह का। तो मैंने कुछ इस तरह से शेप ले लिए हैं, जैसा भी आपको चाहिए होगा। तो फर्स्ट मैं इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट कर लेता हूँ because of कि आप इजीली देख सकते हो अपने design को। थोड़े से बड़े design में ले लेता हूँ, कुछ इस तरह के शेप को मैं ले लेता हूँ। तो मैंने सेलेक्ट किया एंड then कुछ ऐसा शेप मैंने क्रिएट कर दिया यहाँ पे कुछ इस तरह से। फाइन। तो जैसा आपको चाहिए होगा उस तरह का मैं मैंने थोड़े से design को बड़े रखे हैं कुछ ऐसे।
फाइन। तो ऐसा design कर रहा हूँ कि इसके अंदर में ये शेप कुछ इस तरह से क्रिएट हो जाए। सेम चीज़ को क्या करता हूँ मैं यहाँ पे थोड़े से कुछ इस तरह के शेप मैंने क्रिएट कर लिए हैं, थोड़े से ऐसे, फाइन, थोड़े से और आप चाहो तो ले लो यहाँ पे इस तरह से। तो मैंने कुछ दो तीन इस तरह से मैंने designs को इस तरह से ले रखा है। एंड then मैं चाहता हूँ इसके अंदर में कलर फिल करने के लिए, तो आप एक काम करो, जब भी आप बना रहे हो यहाँ पे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे, आप चाहो तो देख सकते हो। एंड तो मुझे कुछ ऐसा नहीं एंशिएंट वाले नहीं चाहिए कि, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से कुछ कलर्स ऐसे लेते हैं जो थोड़े से मैच करते हों। तो अभी मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सबसे फर्स्ट मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ बिगर वन को, एंड then थोड़े से ऑरेंज कलर ले लेता हूँ। And then most important thing is right click, arrange and then send to back कर दो आप। तो फर्स्ट आपको सेंड टू बैक कर लेने हैं कुछ इस तरह से अपने कलर को। अगेन यहाँ पे लाता हूँ, थोड़ा सा और लाइट कलर मैं ले लेता हूँ। तो मैंने इस पर थोड़े से फर्स्ट लाइट कलर ले लिया ऑरेंज वाले, एंड then उसके बाद मैं इस पे आता हूँ, थोड़े से मैंने डार्क कलर ले लिए, सॉरी इसको सेलेक्ट कर लो, थोड़े से मैंने डार्क कलर ले लिए इस पर, एंड then यहाँ पे जाकर मैं थोड़ा और डार्क कलर ले लेता हूँ। तो मीन्स इस तरह के कोई कलर्स ले लो आप। एंड then यहाँ पे जाकर मैं स्ट्रोक को मैं नन कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह के कलर कॉम्बिनेशन में आपको ले लेने हैं। थोड़े से मैंने शेप चेंज कर दिए हैं, I think ये वाले शेप ज़्यादा बेटर दिख रहे हैं मुझे, तो मैंने कुछ इस तरह का मैंने बना दिया है यहाँ पे कुछ ऐसा। मीन्स फर्स्ट आपको कुछ इस तरह से designs आपको ले लेने हैं। फाइन, तो मैंने कुछ इस तरह से design बना लिया फर्स्ट, जैसा भी मुझे चाहिए होगा मैंने वैसे मैंने design यहाँ पे। एंड then यहाँ पे मैं मास्क कर देता हूँ। इतने एरिया को मैंने क्या किया सेलेक्ट करके मैं अब वो करना क्या है, यहाँ पे आ जाओ, इतने एरिया को आपको क्या करना है सेलेक्ट कर लेना है फर्स्ट, यहाँ से यहाँ तक, कंट्रोल माइनस एंड then आप मास्क कर दो यहाँ से यहाँ मास्क। तो यहाँ पे आप मास्क कुछ इस तरह से आपने कर लिया है, यहाँ पे आपका मास्क है। आप यहाँ पे अगेन फिर से अरेंज कर लो मास्क को, एंड then इसके ऊपर मैं क्या करता हूँ arrange, bring to front, and then यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कुछ design को इस तरह से मैं अरेंज कर ले रहा हूँ। तो ये मेरा यहाँ पे आ गया मेरा design जैसा मुझे चाहिए। ओके, तो बहुत बेसिक सा design से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो मैं फर्स्ट कुछ इस तरह से मैंने बना दिया यहाँ पे, एंड then उसके बाद मैं आता हूँ कि इस पे आप क्या क्या यूज़ कर सकते हो। तो ये हो जाने के बाद फर्स्ट मैं एक और सिलेक्शन ले लेता हूँ इस तरह से बॉटम में। आप चाहो तो यहाँ से आप क्या करो, थोड़े से आप गैप क्रिएट कर लो, इतना मुझे चाहिए होंगे। तो मैंने यहाँ से क्या किया, इतने को मैंने अगेन मैं मास्क कर देता हूँ। लाइक मुझे यहाँ से यहाँ फिर से मुझे मास्क चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ इमेज एंड then इसे दोनों को सेलेक्ट करके मैं मास्क कर देता हूँ, सी। एंड then यहाँ पे क्या करता हूँ न्यू कलर फिल कर देता हूँ। लाइक मुझे यहाँ पे चाहिए तो मैंने यहाँ पे कलर फिल कर दिया कुछ ऐसा।
जितने मुझे चाहिए उतने उस तरह के कलर मैंने फिल कर दिए यहाँ पे, कुछ ऐसा सी। एंड then आप चाहो तो कुछ डिफरेंट कलर्स और भी ऐड कर सकते हो यहाँ पे। तो मैं थोड़ा सा इस तरह के कलर को मैं ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरह से ले लिया कलर। मैं इन्फॉर्मेशन लिख देता हूँ कि, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया डिस्काउंट अप टू, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया डिस्काउंट अप टू, फर्स्ट लिख दो, इतना ही काफ़ी है, discount up to. And then उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ fifty percent, fifty percent off. मैंने यहाँ पे लिख दिया फिफ्टी परसेंट ऑफ। तो आपको इसको थोड़े से छोटे बना देने हैं, मीन्स यहाँ पे आपको थोड़े से छोटे वाले फॉन्ट आपको ले लेना है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा छोटे फॉन्ट रखे हैं इस तरह से। एंड then आपको यहाँ पे वाइट कलर फिल कर लेने हैं। तो मैंने वाइट कलर फिल कर दिया। इसे भी थोड़ा सा मैंने छोटा किया, जितना मेरे टेक्स्ट है बस उसी के अकॉर्डिंग मुझे चाहिए। कंट्रोल प्लस कर दो, थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ यहाँ पे फिफ्टी परसेंट ऑफ। टेक्स्ट आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, तो मैं थोड़ा सा डिफरेंट फॉन्ट चाहता हूँ यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे फिफ्टी परसेंट थोड़ा सा बोल्ड वाले चाहिए कि एटलीस्ट तो मीन्स बहुत ईजीली किसी को भी अट्रैक्ट कर ले। तो मैंने कुछ ऐसे ले लिए एंड then discount को मैं यहाँ पे रख के अगेन वाइट कलर फिल कर देता हूँ कुछ इस तरह से, को कुछ इस तरह से अरेंज कर दिया है। यहाँ पे मैंने बना दिया फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट, कुछ ऐसे आ गए हैं। आ, आप चाहो तो यहाँ पे लिख दो like best offer. Okay, simply मैंने बेस्ट ऑफर लिख कर थोड़ा सा साइज़ को इंक्रीज़ कर दिया। तो मैंने कुछ इस तरह से बेस्ट ऑफर मैंने लिख दिया है। कंट्रोल टी कर दो because of कि मुझे यहाँ पे चाहिए होंगे कैरेक्टर भी। एंड then यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, कैरेक्टर को थोड़े से और अच्छे वाले फॉन्ट में चाहता हूँ लेने के लिए, तो ये मैं ले लेता हूँ बेस्ट ऑफर में। एंड then यहाँ पे आप क्या करो, जो आपका लीडिंग एंड ट्रैकिंग है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, तो लीडिंग को मैं कर देता हूँ यहाँ पे ऑलमोस्ट इतना। ओके, तो बेस्ट ऑफर में आ जाता हूँ। एंड then best offer का भी जो कलर है ऑलमोस्ट आपको सेम ही रखने हैं। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे आई ड्रॉपर, सॉरी फर्स्ट आप क्या करो, टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लो कुछ इस तरह से यहाँ पे। तो मैं क्या करता हूँ, फर्स्ट टेक्स्ट को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ बेस्ट ऑफर। तो मैं यहाँ पे कुछ कलर ऐसे ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे कुछ ऐसा कलर ले लेता हूँ कि बेस्ट ऑफर मैंने ले लिए हैं। तो मैंने यहाँ पे बेस्ट ऑफर वाले कुछ इस तरह से मैंने ले लिए हैं टेक्स्ट। एंड then यहाँ पे लिख दो फर्नीचर, तो यहाँ पे आपको लिख देना फर्नीचर सेल, सिंपल सा।
तो जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया फर्नीचर सेल एंड then आप यहाँ पे कुछ इस तरह से ले लो। एंड then again थोड़ा सा मैं इसके तो मैं इसके ऊपर अगेन थोड़ा कलर फिल कर देता हूँ टेक्स्ट को। तो मैंने अगेन क्लिक कर दिया यहाँ पे furniture best offer furniture sale मैंने लिख दिया है। तो कुछ इस तरह से हो गया। अब यहाँ पे भी मुझे सिर्फ आपको टेक्स्ट है एंड then arrange ही करने हैं सारे कुछ। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अगेन यहाँ पे एक कुछ इस तरह से बना दो, कुछ ऐसा I and then fill same colour only this month, that's it. Okay, तो मैंने कुछ इस तरह से लिख दिया only this month. And then यहाँ पे भी आपको करना क्या है, थोड़े से टेन में आप ले जाओ लीडिंग को एंड then यहाँ पे जाकर आप सेंटर अलाइन कर दो एंड जहाँ पे भी आपको चाहिए होगा वहाँ पे आप अरेंज कर दो इसे। सी थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ मैं एंड then यहाँ पे अरेंज कर पा रहा हूँ मैं इजी वे में। And then again white colour आप फिल कर दो यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे जाकर वाइट कलर ले लेता हूँ कुछ इस तरह से। ओके, और ट्वेंटी यहाँ पे मैं थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ यहाँ पे। तो ये मैंने लिख दिया only this month offer best offer furniture sale. Okay, तो कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे बना दिए हैं। एंड then यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन भी आपको अप्लाई करने हैं, तो लिख दो आप terms and condition apply. Okay, and then इसे भी मैं क्या करता हूँ वाइट कलर में फिल करके यहाँ पे रख देता हूँ कुछ ऐसे। ओके, तो कुछ इस तरह से आपको फॉन्ट को पूरे अच्छे से अरेंज कर लेना है जहाँ पे भी आपको चाहिए होगा, प्रॉपर अलाइनमेंट कर लो। तो मैंने कुछ इस तरह से मैंने ले दिया ले लिया है यहाँ पे। एंड then अभी आपको और भी कुछ लिखने हैं, लाइक आपको वेबसाइट है तो आप लिख दो like W W W dot furniture name dot com. Okay, तो मैंने कुछ इस तरह से लिख दिया W W W furniture furniture name dot com. तो ये भी हमारा यहाँ पे आ गया है। एंड then आप चाहो तो इसके भी कलर चेंज कर सकते हो, तो जस्ट डबल क्लिक करो यहाँ पे एंड then text में चले जाओ, फर्स्ट सेलेक्ट कर लो यहाँ पे कुछ ऐसा। एंड then आप चाहो तो कलर चेंज कर सकते हो, जैसे भी आपको कलर चाहिए होंगे वैसे कलर आप चेंज कर दो यहाँ पे। सी ओके, तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पे ले सकते हो ऐसा। सी सिंपल सा कुछ लाइंस एंड कुछ आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे, कुछ ऐसे ऐसे लाइंस आप ले लो। ओके, जैसे मैं यहाँ पे ले ले रहा हूँ, लाइक यहाँ पे मैं गया, यहाँ पे मैंने ले लिया कुछ ऐसे एंड then कुछ यहाँ पे ले लिया मैंने, यहाँ पे कुछ कुछ इस तरह से मैंने ले लिया एंड then इसे कन्वर्ट कर दिया as a fill colour. Means completely ये आपके ऊपर है कि आप किस तरह से यहाँ पे बना सकते हो, अपने लाइंस को ड्रॉ कर सकते हो कुछ ऐसे।
कुछ इस तरह से। फाइन, तो ये हमने यहाँ पे कुछ ऐसे मैंने बना दिया यहाँ पे। एंड then after that आप चाहो तो इसको मास्क कर सकते हो, मीन सेलेक्ट कर लो एंड then again group कर लो। एंड then मैं चाहता हूँ यहाँ पे कंट्रोल प्लस, और यहाँ पे मैं, मैंने क्या किया, यहाँ पे सिंपल सा ऐसा कुछ शेप बना दिया। ओके, एंड then दोनों को सिलेक्ट करके मैंने क्लिपिंग मास्क कर दिया। सी, तो बोलने का मतलब है कि कुछ इस तरह से आप banners वगैरह बना सकते हो। तो ये था मेरा फर्स्ट banner कि बहुत ईजी वे में आप यहाँ पे banner कुछ इस तरह से बना सकते हो। एंड then मैं सेकंड एक और banner दिखा देता हूँ। सेम थिंग मैं क्या करता हूँ, मैं फिर से जाता हूँ फाइल पे, मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे, जस्ट ऑल्ट प्रेस किया एंड then यहाँ पे मैंने कुछ इस तरह से मैंने अरेंज कर दिया यहाँ पे। सी, एंड then मैं इसे क्या करता हूँ, पूरे का पूरा यहाँ से डिलीट कर देता हूँ because मुझे नहीं चाहिए। तो अब आता हूँ मैं थोड़ा से शू के ऊपर की शूज़ वगैरह को अगर आपको बनाने हैं तो कैसे आप बनाओगे थोड़े से डिफरेंट स्टाइल में। तो सबसे फर्स्ट आपको करना क्या है, जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे फर्स्ट फाइल में जाता हूँ एंड then शू के प्लेस, फर्स्ट शू वाले एक इमेज को मैं यहाँ पे लेकर आ जाता हूँ कुछ ऐसे। आपको थोड़े से साइज़ को छोटे कर लेने हैं यहाँ पे, तो मैं थोड़ा सा छोटा साइज़ कर देता हूँ यहाँ पे। Okay, and then right click, मैं थोड़ा सा फ्लिप कर देता हूँ तो ट्रांसफॉर्म, एंड then यहाँ पे मैं रिफ्लेक्ट कर देता हूँ कुछ ऐसे, एंड then थोड़े से स्लांट में ले लेता हूँ कुछ इस तरह से ले लेता हूँ मैं साइज़ को। उसके बाद मैं थोड़ा सा फिल कर देता हूँ because background पहले मैं बना लूँ, उसके अकॉर्डिंग ही समझ में आएगा कि मैं क्या कर रहा हूँ। तो right click, arrange and then send to back कर देता हूँ। एंड then यहाँ पे मैं क्या करता हूँ ना, सेम कलर कॉम्बिनेशन में आप काम कर सकते हो। तो मैंने यहाँ से थोड़ा सा ऑरेंज कलर फिल कर दिया, आप देख सकते हो। तो थोड़े से ऑरेंज कलर यहाँ पे आ रहे हैं, कुछ इस तरह के कलर को मैं, मुझे अच्छे लग रहे हैं तो मैंने ले लिया। तो इस कलर में मैं बना लेता हूँ यहाँ पे। तो फर्स्ट शू को भी ले लेने हैं एंड then colour को भी ले लेने हैं। एंड then यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सबसे फर्स्ट आपको करना क्या है, ये डिस्काउंट अब जो है उसको पहले हटाओ आप। अब उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एसिक्स के जो लोगो हैं जो मैंने बना रखे हैं उसको आप यहाँ पे लेके आ जाओ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एसिक्स का कुछ ले लिया, लाइक ऐसे मैंने लिख दिया एसिक्स जंप एंड रन, कुछ ऐसे मैंने बना दिए यहाँ पे, कुछ इस तरह से मैंने ले लिया है। एंड then यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेक्स्ट पे, तो मैंने कुछ इस तरह से मैंने ले रखे यहाँ पे। तो कुछ इस तरह से आपको ले लेना है यहाँ पे ऐसा। एंड then colour आप फिल कर दो वाइट कलर कुछ इस तरह से। एंड then again यहाँ पे आपको, अ, कुछ इस तरह से कंट्रोल प्लस कर दो, थोड़े से थ्री वाले आप यहाँ पे ले लेना वन लाइन। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, लाइन यहाँ पे क्रिएट कर दिया कुछ वाइट कलर में कुछ ऐसे। तो वन पॉइंट में ले लेता हूँ टू, बहुत ज़्यादा तो बहुत बड़े नहीं चाहिए मुझे, थोड़े से छोटे कर दो आप। एंड then copy कर दो कंट्रोल टी। तो कुछ इस तरह से आपको कुछ ऐसे आपको बना लेने हैं, ड्रॉप डाउन मेन्यू आपको बना लेने हैं कुछ ऐसे। उसके बाद मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ओवरव्यूज़ वगैरह। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, लिख देता हूँ टेक्स्ट पे ओके, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया overview. Okay, and then text आप यहाँ पे कुछ ऐसे लिख दो, तो कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या करता हूँ, ओवरव्यू में यहाँ पे जाता हूँ, टेक्स्ट को थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह का आप टेक्स्ट ले लो एंड then, uh, font भी आप सिक्स कुछ ऐसे ले लेना एंड then जो स्पेसिंग है ना उसको आप थोड़ा सा कम कर दो। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, सिंपल सा ले लेने के बाद आपको स्पेसिंग कंट्रोल टी कर दो अगेन। तो आप देख सकते हो कंट्रोल टी, यहाँ पे स्पेसिंग ट्वेंटी फोर है तो कुछ सेवन ऐसे कुछ कर दिया मैंने। फर्स्ट इसको लेफ्ट अलाइन कर दो, control C control V V कर दो आप कुछ इस तरह से। ओवरव्यूज़ जो भी हैं वो ओवरव्यूज़ ले लो आप कुछ ऐसे। तो ये भी आपके यहाँ पे आ गए हैं, अलाइन प्रॉपर होने चाहिए। तो ओवरव्यूज़ कुछ ऐसे हो गए हैं यहाँ पे आपके designs वगैरह, जैसा आपको चाहिए होगा वैसे आप design बना लो। राउंडेड रेक्टेंगल ले लो एंड then लिख दो परचेज नाउ। तो इसमें भी आप कोई कलर आप फिल कर सकते हो थोड़ा सा डिफरेंट वाले। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से थोड़ा सा डिफरेंट वाले ले लेता हूँ यहाँ पे कलर। तो मैंने यहाँ पे कुछ ऐसे कलर ले लिए एंड then लिख देता हूँ यहाँ पे परचेज नाउ। थोड़े से साइज़ बड़े कर लो कुछ ऐसे। तो परचेज नाउ को मैंने कर दिया, बट यहाँ पे कंट्रोल टी में आप क्या करो, थोड़ा सा स्पेसिंग आप क्रिएट कर लो यहाँ पे सी। तो मैंने परचेज नाउ का मैंने बटन बना दिया, कुछ इस तरह से मैंने सारा कुछ बना दिया है। तो फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लाइन ऐसे ड्रॉ कर दिया है। Again click white colour and then white colour को फिल कर दो, इतने बड़े नहीं चाहिए। एंड then again कुछ ऐसे मैंने बना दिए, राइट। एंड then कुछ थोड़े से छोटे छोटे से आप साइज बना दो यहाँ पे, एलिप्टिकल शेप बना दो मीन्स, ओके, कुछ ऐसा, ठीक है। एंड then यहाँ पे आप आकर थोड़े से कलर आप ले लो यहाँ पे वाइट कलर, सी। तो कुछ इस तरह से आप बना दो कुछ ऐसे। एंड then आपको करना क्या है, यहाँ पे किसी एक को आप थोड़ा सा डार्क ग्रे या थोड़ा सा ऐसे कलर दे दो, see, just like a selection kind of. तो मैंने कुछ इस तरह से बना दी यहाँ पे। एंड then यहाँ पे लिख दो आप रुपीज़, कुछ ऐसा मैंने प्राइस टैग यहाँ पे ले लिया है। ओके, तो यहाँ पे आपका आ गया कुछ इस तरह से रुपीज़ सेवन ट्रिपल नाइन कुछ ऐसे। फाइन तो ये आपका रुपीज़ भी हो गए यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको बना लेने हैं। थोड़े से बोल्ड लेटर में भी आप ले सकते हो because aerial है। तो मैं कुछ इस तरह से मैंने ले लिया रुपीज़। थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दो साइज़, कंट्रोल प्लस सिक्स से ले लेता हूँ मैं यहाँ पे ऐसा। सी तो सिंपल वे में आप कुछ इस तरह से यहाँ पे बना सकते हो ऐसे। एंड then मैं क्या करूँगा यहाँ पे सिंपल सा run control C control V कर देता हूँ यहाँ पे रन वाले। थोड़े से साइज़ बड़े कर देता हूँ मैं। एंड then इसे क्या करता हूँ मैं सबसे first arrange send to back कर देता हूँ। एंड then मैं अपने इमेज को भी अरेंज सेंड टू बैक कर देता हूँ। एंड then इस रन को क्या करता हूँ ना, जो मैंने लिखे हुए हैं इसकी ओपेसिटी कम कर देता हूँ यहाँ पे। तो मैं क्या करता हूँ ओपेसिटी में जाता हूँ एंड then इसकी ओपेसिटी को बहुत ही कम कर दिया कुछ ऐसा। तो बोलने का मतलब है कि जैसा भी आपको चाहिए आप उस तरह से आप अपने banners को क्रिएट कर सकते हो। तो तो ये था आज का हमारा बैनर डिज़ाइनिंग। तो बहुत कुछ है करने के लिए बैनर डिज़ाइनिंग में, तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आप banner design कर सकते हो बहुत ही ईजी वे में। तो I hope कि आपको ये समझ में आई होगी एंड then अच्छी लगी होगी।
I hope कि आज की टॉपिक आपको अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग Illustrator के न्यू टॉपिक में। तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।